मैं अचारे मनीश आप सब पतरगारों के मादियम से लोगों कुछ बाते बताना चाहता हूं कि कैसे खाने पीने का ध्यान रखे या आप घर पे अपने आपको ठीक कर सकते हूं सबसे पहले राग को ब्रश करके सोना ह AG इस पैशली फेली फॉर हार्ट पेशने और किट्नी पेशने पीशन डारा रहा हूं जो आजकल बहुत जुआ बिमारी बढ़ रही है सबसे पहले राग को आपको दान्त साफ करने है जब भी सोना है सिर पूरों में या दक्षिन में होना चीए मलब सिर जो है सोते समय पूरों या दक्षिन में होना चीए और जब सुबह आपकी नींद खुल जाए तो बाईं करवट उठना होता है लेटना भी हमेशा बाईं करवट है उठना भी हमेशा बाईं करवट है और जब जो भी आप खाते हो अंगुठे के ना खून के टुकड़े जितना आपका खाने का टुकड़ा होना चाहिए बाईं नहीं किया, पानी का पाचा नहीं किया, वो आपके लिए अंदर बीमारी बनाता है, इसलिए बाडी में फ्लूड भरता है, और आजकर आप सुनते हो किड़नी बहुत ज्यादा फेल हो रही है, लोग नारियल पानी, जूस का गिलास, पानी का गिलास, एक घुट में पी जाते हंदा आजम करने के रस हमारे शरीर में नहीं है, जैसे आज़िकरम खरिकी है, जो भाप मिक्सी में समान हो गर्ण हो जाती तो बंद कर देते हो, ऐसी घजाने हैं एंजाइम सी सिकरेट नहीं करता जिस दिन हम खाना टेंशन में खाते हैं तो इसलिए टेंशन वाले दिन खाना नहीं खाना होता इसके अलावा जो भी खाना है लाश्टा, लंच और डिनर उनसे पहले खाना में जो भी खाना है उससे पहले सैलेड या फ्रूट की बड़ी प्लेट बड़ी प्लेट चबा चबा के खानी है मला सैलेड फूट काने के पहले खाना है और कभी भी खाना काने के साथ पानी नहीं पीना आदा घंटा पहले या आदा घंटा बात अगर खाना काने के साथ पानी पीना है तो बिल्कुल गरμ, 70-80 degree temperature का पानी मलब गरम गरम चाई की तरह उसको पीना एक एक घूट करके और जब भी कभी आपको कोई भी पहला लक्षन आए किसी भी तरह के फलू का, बुखार का, जुकाम का, खासी का, किसी भी तरह की सरदी लग जाए, कोई भी इंफेक्शन लग जाए इमीडेटली अपने पामों को एक बाल्टी में 40-42 डिगरी गरम पानी करके उसमें बैठ जाएं और एक गरम गरम पानी का गिलास भी है, अदा घंटा ऐसे करेंगे, तो चैसा भी बुखार हो, जुकाम हो, खासी हो, फलू हो, चाये करोना हो, कोई भी सिम्टम है ना, दो घंटे के बाद आपकी बाड़ी नॉर्मल हो जाएगी, ऐसे बहुत सारे तरीके हैं, जिनको अपन कर आप खुदी स्वस्त हो सकते हो, और आईरुवेद का प्रमुक सूत्र भी है, सर्वेशा नाम, रोगा नाम, निदानम, कुपिता मला, यानि कि अगर रोग हैं, तो कुपित मल की वज़े से हैं, यानि कि गंदगी को निकालना, तो उसके लिए आप अपने घर पे उपव आप और आपके परिवार को हम आईरुवेद की शक्ति दिखा सकें, ताकि अगला कोई प्लैंडमिक जब प्लैन करें, तो उसको पता हो कि इस देश में आईरुवेद चलता है, क्योंकि होता क्या है, कि आईरुवेद को लोग सेकंडरी चॉइस मानते हैं, हम इसको फर्स च बनाना चाहते हैं, तो वो बिना पतरकारों के सयोग के संभव नहीं है, और जब पतरकारों को पता लगेगा कि हमारी प्रॉबलम आईरुवेद से ठीक होती है, तो ने अच्वी बाद है, बाकि सारे समाज को भी पता चलेगा, कि आईरुवेद को पहली चोईस बनाना है, और आईरुवेद को गएखर तक पहुचाना है बीपी लगवाब हर घर में है और शुगर और बीपी जब कई साल पुराने हो जाते हैं तो किड्नी फेल या हाट की प्रॉब्लम हो जाती है शूगर को बीपी को किटनी फेल जैसी बिमारियों को हार्ट की प्रॉब्लम को रिवर्स किया जा सकता है जैसा हम आज ट्रेनिंग में लोगों को बता भी नहीं है कि अपने घर पे कैसे ध्यान रखना है संदेश देना चाहिए सारोग्ष नैचरोपैथी को अपनाए तभी इस देश का भला हो सकता है और मैं सारे आप लोग के माद्यम से पूरे देश के दर्शकों को बोलना चाहूंगा कि जब भी कोई पिमारी आती है बड़ी पिमारी आती है किसी भी एक बार डॉक्टर के बातों में आकर ओपरेशन के लिए या अंग कटवाने के लिए या ट्रांस्प्लांट के लिए तैयार मत हो जाया करो पहले आईरवेद या नैचुरोपेथी के विशेशके जो संपर्क कर लिया करो कि क्या आपके बास कोई सोलूशन है या क्या मेरी बॉड़ी में ऐसी ताकत है कि मैं इस बीमारी को खुद हरा पाऊं तो ज़्यादा बहतर रहेगा मेरे इस आपसे ओपरेशन या कोई भी ट्रास्प्लांट कराने से पहले इनसान को एक बार आईरवेद के विशेशके से मिलना जरूरी है अब आप अपने हेल्थ इंशोरेंस से हमारे किसी भी क्लिनिक या हॉस्पिटल से अपना आईरवेदिक इलाज शुरू करवा सकते हैं अगर आप अंचाब स्टेट के सरकारी करमचारी हैं तो आप भी अपनी किसी भी विमारी का इलाज गरवा सकते हैं हमारे पूरे भारत में 165 से अधिक शुधी आईरवेदिक क्लिनिक हैं अपनी नस्दी की क्लिनिका पता जाने के लिए नीचे दिये गए नमबर पर अभी कॉल करें